आज का ऑर्डर एक बच्चे के लिए था तो मुझे बच्चे के लिए केक बनाना था और बहुत स्पेशल बनाना था ताकि बच्चे को केक देखते ही पसंद आए। और बच्चे का फेवरेट कार्टून था हल्क। तो जब उन्होंने डिमांड किया कि मैम आप हल्क के बेसिक थीम के ऊपर एक केक बना के दीजिए तो मैंने कह दिया कि ठीक है, मैं बना के दे दूँगी। फिर मैंने क्या किया है उन्हें प्रीमिक्स का नहीं चाहिए था तो मैं बिना प्रीमिक्स के ही आज केक बनाऊँगी। आप इसे घर पर भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही यमी बनता है। तो इसके लिए हम, मैंने दो अंडे ले लिया है और उसमें आधा कप चीनी, वन टीस्पून वेनिला एसेंस। फिर एक आपको बाउल लेना है और उसमें छन्नी में एक कप मैदा दो से तीन चम्मच बेकिंग सॉरी कोका पाउडर और एक टीस्पून आपको क्या करना है, बेकिंग पाउडर लेना है। हाँ उसको अच्छे तरह से छान लेना है। फ्रेंड्स, छानना बहुत ज़रूरी है ताकि सब चीज़ें आपस में मिल जाए। उसके बाद मैंने यहाँ छः इंच का केक टिन लिया है और उसे रिफाइंड ऑयल से अच्छी तरह से मैंने ग्रीस कर लिया है। फ्रेंड्स, यहाँ मैं बटर पेपर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ रिफाइंड ऑयल का थोड़ा सा ज़्यादा लेकर इसमें ग्रीस कर लूँगी। हमारा जो स्पॉन्ज है वो अच्छी तरह से डीमोल्ड हो सके बिना चिपके हुए। फिर इसको अच्छी तरह से हाई स्पीड में मैं कर लूँगी इसे विप, जब तक हमारा अंडे का कलर ऑफ वाइट ना हो। और फिर इसमें दो चम्मच से तीन चम्मच के बीच आप रिफाइंड ऑयल दे दीजिए और फिर इसकी ये लो लो स्पीड में इसे एक मिनट के लिए फिर से विप कर लें। जब आपका जब स्टीफ हो जाए, जो अंडे का जो बैटर है वो स्टीफ हो जाए, तब आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें बैटर ऐड करें, जो भी आपकी ड्राई इंग्रेडिएंट्स है। लेकिन फ्रेंड्स, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको एक ही डायरेक्शन में लेनी है, जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इस स्टेज में अगर आपका बैटर थोड़ा सा गाढ़ा दिख रहा है या बहुत गाढ़ा हो रहा है तो आपको क्या करना है, दो से तीन चम्मच आप यहाँ दूध का भी यूज़ कर सकते हो। फिर ऐसे करके मैं अपना बैटर कर लूँगी रेडी। और जिस भी आप बर्तन में बना रहे हो उसको आप 10 मिनट के लिए प्री हीट ज़रूर करें। प्री हीट करने के बाद ही आप अपना जो केक टिन है बर्तन के ऊपर रखें, उसमें एक स्टैंड रख लें अपने बर्तन के ऊपर, फिर आप उसके ऊपर केक टिन रखें। फिर मैं अपना बैटर इसमें डालकर अच्छी तरह से इसे टैप टैप कर लूँगी। फ्रेंड्स, आप भी टैप टैप करना मत भूलिएगा।
फिर मैंने ये इस पतीले में मैं बनाऊँगी, उससे पहले से प्रीहीट कर लिया है। इसमें ही मैं अपना केक बेक करती हूँ। फिर गैस की जो फ्लेम है उसे हम एकदम लो फ्लेम में करेंगे और इसे थर्टी मिनट के लिए बेक होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स ट्वेंटी फाइव मिनट के पहले आप क्या करें, इसको मत देखिए, वरना क्या होगा, आपका जो केक है वो बीच से दब भी सकता है। प्लीज़ ट्वेंटी फाइव के थर्टी के बीच ही आप इस, इसको देखें, इससे पहले ना देखें। फिर जब आपका केक जब बेक हो जाएगा तो उसको चेक करने का एक तरीका है, कोई भी टूथपिक या चाकू ले, बीच से आप इसे डालें। अगर अगर आपका टूथपिक या चाकू क्लियर सॉरी क्लीन आ रहा हो बिना चिपके हुए बैटर उसमें, तो आपका जो स्पॉन्ज है वो एकदम परफेक्टली बेक हो गया है।
डालें। अगर
तो उसे आप उतार लें और उसको ठंडा होने के बाद ही केक टिन से डिमोल्ड करें, वरना आपका जो स्पॉन्ज है वो टूट जाएगा। आ, तो ये स्पॉन्ज मैंने आ, तीन लेयर में कट कर लूँगी मैं इसे, और तीन लेयर में कट करने के बाद ही इसमें क्या करूँगी मैं, अगर आप तीन लेयर से ज़्यादा करना चाहते हैं, अपने केक की हाइट बढ़ानी चाहती है, बढ़ाना चाहते हैं, तो आप तीन लेयर से ज़्यादा भी कर सकते हैं।
इसे और तीन लेयर में कट करने के बाद ही इसमें क्या करूँगी मैं?
बट मैं यहाँ तीन लेयर करूँगी। उसके बाद अपने आ, पहले बेस को रखूँगी और उसे शुगर सिरप से अच्छी तरह से सोक कर लूँगी। फ्रेंड्स, सोकिंग करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इससे हमारी जो केक वो बहुत सॉफ्ट बनता है और खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है।
से हमारी जो केक
तो मैं यहाँ शुगर सिरप से सोक करके इसमें क्रीम ऐड क्रीम से इसे अच्छी तरह से कवर कर लूँगी। और मैंने यहाँ चोको चिप्स का यूज़ नहीं किया है, आप चाहे तो चोको चिप्स का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने जो डार्क कंपाउंड चॉकलेट आता है उसे ही छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर और उसे ही फीलिंग में ऐड किया है, तो इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। और इस केक को आप घर पर भी अच्छी तरह से डेकोरेट करके घर के बर्थडे के लिए भी आप इसे बना सकते हैं। इसमें मैंने इसलिए प्रीमिक्स का यूज़ नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, सेकेंड लेयर भी हम ऐसे ही रखेंगे और उसे अच्छी तरह से शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। फ्रेंड्स, शुगर सिरप बनाने के लिए आपको एक कप पानी ले लें और उसमें दो से तीन चम्मच चीनी ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिला लें, तो हमारा शुगर सिरप बन के हो गया है रेडी।
शुगर सिरप बन के हो गया है रेडी।
और फिर जो सबसे नीचे वाला जो पार्ट था उसे मैं टॉप लेयर में रखूँगी। इससे फ्रेंड्स हमारी जो केक की फिनिशिंग है वो बहुत अच्छा आता है। तो आ, मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। फिर इसकी क्रम कोटिंग कर लेंगे। क्रम कोटिंग करके आपको फ्रिज में तीन से चार मिनट इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख दें। उसके बाद ही आप इसमें आइसिंग करें। तो मैंने इसकी आइसिंग कर ली है और इसे मुझे बनाना था ग्रीन कलर में, तो मैंने पहले वाइट कलर से ही इसकी पूरी आइसिंग कर ली है क्योंकि मुझे ज़्यादा क्रीम यूज़ करना अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि ज़्यादा जब क्रीम आप यूज़ करते हैं ना तो क्रीम की थोड़ा सा जो टेस्ट है वो अलग लगता है। बट जब कस्टमर का होता है तो हमें तो करना पड़ेगा ही, बट मैं कस्टमर को बता देती हूँ, अगर आपको डार्क शेड में केक चाहिए तो थोड़ा सा क्रीम जो है उसका टेस्ट अलग लगेगा।
बट जब कस्टमर का।
मैं कस्टमर से पूछ के ही करती हूँ, वरना मैं पहले वाइट कलर से ही इसकी आइसिंग कर लेती हूँ और जिस भी कलर से मुझे इसकी आ, कवर करना है थोड़े से क्रीम में आ, अच्छी तरह से कलर ऐड करके मैं इसकी फिनिशिंग कर देती हूँ। तो उससे भी हमारा जो कलर आता है वो बहुत ही अच्छा आता है और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसी तरह से मैंने ग्रीन कलर का भी ऐसे ही यूज़ करके अपने केक को कवर कर लिया है। और फ्रेंड्स, आपको जो मैं ये ऊपर की जो क्लीन कर रही हूँ, आप जब भी ऐसे क्लीन करें तो अपने जो प्लेट नाइफ़ है उसे बार बार साफ़ ज़रूर करें। इससे आपकी जो केक है वो बहुत ही अच्छा फिनिशिंग के साथ रेडी होगा। फिर मैं यहाँ केक बोर्ड लूँगी और अपने जो केक को है वो उसमें ट्रांसफ़र कर लूँगी। फ्रेंड्स, इसे बहुत ही सावधानी से करना, क्योंकि अगर कहीं से भी नुक्का लग गया है ना तो हमारी जो मेहनत है वो सब पानी में चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, वो मेरा जो केक है वो फिनिशिंग के साथ हो गया है रेडी। उसे मैंने ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दिया है और यहाँ मैंने डार्क कंपाउंड और व्हिपिंग क्रीम को लेकर इसे अच्छी तरह से मेल्ट कर लिया है। आप अपने केक के हिसाब से व्हिपिंग क्रीम और चॉकलेट ले, जितना चॉकलेट आप लेंगे उससे आधा आप व्हिपिंग क्रीम लेकर इसे मेल्ट करें तो ये आपका गनाश बन के हो हो जाएगा रेडी। फ्रेंड्स, छान ज़रूर ले, क्योंकि छानने से जो हमारी जो क्रीम है वो बहुत स्मूथ बन जाती है और शाइन भी आ जाती है इसमें। आप चाहे तो इसमें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, वरन बट मैंने यहाँ बटर का यूज़ नहीं किया है, फिर भी मेरा जो गनाश है वो बहुत शाइन कर रहा है, आप देख सकते हो वीडियो में। फिर मैंने यहाँ चम्मच से ही इसकी ड्रिपिंग कर ली है। आप चाहे तो एक पाइपिंग बैग में चॉकलेट भर कर भी इसकी सॉरी गनाश भर कर भी इसकी ड्रिपिंग कर सकते हैं। तो ये मैंने जैसे बताया था आपको, ये बच्चे के लिए था, तो मैंने यहाँ कुछ स्टिकर बाज़ार से ख़रीद कर इसे अच्छी तरह से स्टिक कर लिया है और इस फिर इसको केक के ऊपर मैं लगा लूँगी। आप अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं, मुझे जैसे अच्छा लगा मैंने वैसे लगा लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ एक लाइक और कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसा लगा है ये मेरा केक डिज़ाइन और जो भी मैंने बताया आप सबको।
प्लीज़ और इसको हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ और आप सभी के लिए कुछ नया नया वीडियो ला सकूँ। तो मैंने ये जब स्टिकर लगा लिया है तो मुझे कुछ सादा सादा लग रहा था तो मैंने फिर मैंने यहाँ स्प्रिंकल से इसे अच्छी तरह से सजा लिया है। अगर ये केक डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।